नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है और मैं हूं डॉक्टर पंकज। दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे कि हमारे गमले में अब छोटी गुलदाऊदी भी खिलने लगी है। हालांकि हम सौ गमलों में से लगभग 10 से 15 गमले छोटी गुलदाऊदी खिलाते हैं, लेकिन इस बार हमने लगभग 20 से 25 गमले छोटी गुलदाऊदी के खिलाए हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको अपडेट देंगे छोटी गुलदाऊदी के बारे में। दोस्तों, ये जो फ्लावर आप देख रहे हैं ये छोटी गुलदाऊदी का है और इसके कई कलर अब हमारे यहाँ खिलने लगे हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। दोस्तों, छोटी गुलदाऊदी भी देखने में बहुत अच्छी लगती है, लेकिन ये अच्छी तभी लगती है जब आपका पूरा गमला भरा हुआ हो। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि छोटी गुलदाऊदी दो प्रकार की होती है, एक तो पिंचिंग वाली वैरायटी होती है और एक नॉन पिंचिंग वाली वैरायटी होती है। दोस्तों, ये जो आप वैरायटी देख रहे हैं ये गुलदाऊदी की नॉन पिंचिंग वाली वैरायटी है, माने इसको पिंच करने की आवश्यकता नहीं होती है, इसमें अपने आप ही टिलर्स निकलते रहते हैं और पूरा गमला जो है वो भर जाता है। छोटी वाली छोटी गुलदाऊदी जो होती है वो थोड़ा हार्ड वैरायटी मानी जाती है। कहने का मतलब ये है कि ये वाली गुलदाऊदी आप अगले सीजन के लिए भी बचा सकते हैं। बड़ी वाली गुलदाऊदी को बचाना बहुत मुश्किल पड़ जाता है और छोटी वाली गुलदाऊदी की अगर आप प्रॉपर्ली केयर करें तो ये देखने में बड़ी वाली गुलदाऊदी गुलदाऊदी से भी बहुत अच्छी लगती है। दोस्तों, ये देखिए वाइट कलर की गुलदाऊदी है और इसके अंदर बीच में एलोइस लिए हुए पेटल्स हैं जो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। दोस्तों, ये जो वैरायटी आप देख रहे हैं ये पम-पम वाली वैरायटी है, माने ये पिंचिंग वाली वैरायटी है। इसको हमने कई बार पिंच किया। दोस्तों, ये वाली वैरायटी भी बहुत अच्छी है और इसके जो फ्लावर्स हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, माने जो मिनिएचर वैरायटी होती है उससे इसके फ्लावर थोड़े से बड़े होते हैं। आ, अगर आप इसको पिंच ना करें ऊपर से तो आप बड़ी वाली गुलदाऊदी की तरह एक या दो फ्लावर भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, ये वाली वैरायटी जो है ये भी बहुत हार्ड वैरायटी होती है और इसकी केयर करने के लिए कोई विशेष चीज़ों की आवश्यकता नहीं होती है, बस आपको इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। दोस्तों देखिए, ये वाला जो फ्लावर है ये बहुत खूबसूरत फ्लावर है और ये वाली वैरायटी का जो फ्लावर है ये हमारे यहाँ इस बार पहली बार खिला हुआ है। एक स्टार टाइप की भी एक वैरायटी आती है, उसका अगर फ्लावर खिलेगा तो मैं आपको बिल्कुल अपडेट दूंगा। और ये वाली वैरायटी भी हमारे पास अब खिल रही है, हालांकि अभी ये पूरी खिली नहीं है।
तो दोस्तों, जब भी आप छोटी वाली वैरायटी खिलाएं तो उसमें आप इस बात का ध्यान रखें, आप इस बात को पहचानें कि ये पिंचिंग वाली वैरायटी है या नॉन पिंचिंग वाली वैरायटी है। इसके लिए आप नर्सरी में जहाँ से आप गुलदाऊदी लेते हैं वहाँ से ही आप पूछ लें कि ये पिंचिंग की वैरायटी है या नॉन पिंचिंग वाली वैरायटी है। देखिए दोस्तों, एक येलो कलर जो है ये भी बहुत अच्छा खिल रहा है हमारे पास, और एक येलो कलर जो है ये भी नॉन पिंचिंग वाला वैरायटी है, इसको हमने पिंच नहीं किया है। देखिए अब कितने सारे इसमें फ्लावर खिल रहे हैं, हालांकि अभी फ्लावर पूरी तरीके से खिले नहीं हैं। जब इसके पूरी तरीके से फ्लावर खिलेंगे तो गमला जो है बहुत अच्छा दिखेगा। दोस्तों, एक ये वाला कलर जो है जो आप देख रहे हैं, इसमें शुरुआत में ये पिंक कलर का फ्लावर दिखाई देता है, लेकिन जैसे जैसे सनलाइट पड़ती है तो इसका कलर वाइट हो जाता है और ये देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। देखिए बीच के बीच में उसके जो पेटल्स हैं वो पीले रंग के हैं। तो दोस्तों, इस समय जब गुलदाऊदी खिलने की कंडीशन में होती है उस समय आपको एनपीके दे देना चाहिए और एनपीके जो है कोई सी मात्रा ले लें, बराबर वाली मात्रा ले लें। अगर आप इस समय ये जो मस्टर्ड केक होता है, माने सरसों की खली जो होती है, उसका अगर पानी दे पाएँ तो वो बहुत बेहतर है। दोस्तों, यहाँ पे एक बात हम और आपको बताना चाहते हैं कि जब भी आप गुलदाऊदी लगाएं तो गुलदाऊदी की वैरायटी के आधार पे ही पॉट का सिलेक्शन करें। अगर आप पॉट माने छोटे वाली गुलदाऊदी अगर आप बड़े वाले पॉट में लगा देंगे और तो उसमें जो मिट्टी है और जो कंपोस्ट है वो ज़्यादा हो जाती है, तो जब भी नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी तो आपके गमले में फ्लावरिंग नहीं होगी। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा अधिक न रहे, इस बात का विशेष ध्यान रखें। इसलिए इस आ, किसी भी गुलदाऊदी में बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइज देने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपने पौधे को ज़्यादा फर्टिलाइज़र दे दिया तब फिर समस्या आ जाती है कि आपके जो पौधे हैं उनमें ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं होगी। तो दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि मिट्टी में सदैव अगर वर्मी कंपोस्ट मिल जाए आपको या काऊ डंग मिल जाए, उसका एक निश्चित रेशियो है, कम से कम मात्रा में आप जो है उसको मिला के रखें। और इस समय जैसे जैसे ठंड बढ़ती है वैसे वैसे फ्लावर्स पे माहू लगने लगती है। तो माहू लगने के लिए भी आप चाहें तो घरेलू उपचार भी कर सकते हैं, जिसके लिए हमने पहले भी वीडियो बना रखा है, उसको आप देख सकते हैं, या फिर आप केमिकल जो दवाएं आती हैं उनका प्रयोग कर सकते हैं। इसमें हम बार बार रिकमेंड करते हैं कि क्लोरोपायरीफास और साइपर एक दो दवाओं का एक मिक्सचर होता है। इस मिश्रण को आप जो है वो हफ्ते में एक बार ज़रूर स्प्रे करें। और अगर आप घरेलू घरेलू अगर मिक्सचर देना चाहते हैं, माने घरेलू उपाय अपनाना चाहते हैं, तो आप हमारे जो है उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लें, उससे आपको पता लग जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप सभी लोगों को धन्यवाद। आप सभी लोगों को नमस्कार।